हेलो दोस्तों, मैं हूं विवेक सक्सेना और आप सभी लोग देख रहे हो Vk Raja चैनल। तो दोस्तों, इस video में आपसे बात करने वाला हूं Dynamic Spot app के बारे में। जी हां दोस्तों, dynamic island इससे बनता है और Dynamic Spot app है। इसको यूज कैसे करते हैं और इसका क्या काम है, सारी डिटेल पे हम बात करेंगे, तो बने रहे इस video के साथ। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इस एप्लीकेशन को हम ओपन कर दिए हैं और ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा और डन का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको परमिशंस मांग रहा है, ऊपर ये कैंसिल का ऑप्शन जो आ जाता है यहाँ पे इस पर हम क्लिक कर देंगे और जो भी परमिशन अलाउ करने को बोल रहा है इसको अलाउ कर लेना है। चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो सभी जो ऐप्स हैं इनके परमिशन को इनेबल करना है, तो ऑल पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट इनेबल हो जाएगा। ओके, चलिए हम बैक कर देते हैं। ये परमिशन इनेबल हो चुका है। इसके साथ साथ नोटिफिकेशन एक्सेस का ऑप्शन है, तो इसको इसकी परमिशन दे देते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो Dynamic Spot app आ गया, इसको अलाउ पर क्लिक कर लेते हैं और इसको परमिशन मिल गया। ओके, ड्रॉ ऑन स्क्रीन इस परमिशन को इनेबल करना है, नेक्स्ट पर क्लिक करके इस परमिशन को इलेवन इनेबल कर देंगे। ओके, यहाँ पे देख सकते हो Dynamic Spot का ऑप्शन आ गया, इसको इनेबल कर देते हैं। ओके, अलाउ पर क्लिक कर देते हैं और उसके बाद डन पर क्लिक कर देते हैं। ओके, तो चलिए यहाँ पे सभी परमिशन अलाउ हो चुके हैं और डन पर क्लिक करते हैं तो नोटिफिकेशन यहाँ पे ऊपर आ जाता है, इसको भी इनेबल कर देना है। ओके, अब यहाँ पे पॉपअप सेटिंग का ऑप्शन आ जाता है तो इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ऊपर देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका dynamic island बन जाएगा। ओके, यहाँ पे जिस तरीके से आईफोन में रहता है उसी तरीके से यहाँ पे बताया जा रहा है कि रहेगा। ओके, अब पोजीशन है, यहाँ पे इसकी पोजीशन आप चेंज कर सकते हो, जगह चेंज कर सकते हो और इसको बड़ा और छोटा कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो मैं इसको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, तो छोटा और बड़ा और साइज भी चेंज कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो गायब हो चुका है और इसको मैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर कर देता हूँ। देख सकते हो मैं इसको बड़ा कर दिया हूँ। तो यहाँ पे इसकी ये सेटिंग्स दिख जाती है, आप इसको आसानी से चेंज कर सकते हो, इसमें बदलाव कर सकते हो। ओके, तो ये सारी सेटिंग्स हो गई और इसी तरीके से यहाँ पे देख सकते हो आफ्टर this time, तो यह 10 सेकंड के लिए रहेगा, तो इसको आप बढ़ा भी सकते हो। जैसे कि आप चाहते हो कि 10 सेकंड से ज़्यादा रहे तो इसको बढ़ा सकते हो। ओके, और यहाँ पे और सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो कुछ इसी तरीके से Dynamic Spot app को यूज करना है। और जैसे आप कुछ भी यहाँ पे चालू करोगे, जैसे म्यूजिक हो गया या कुछ सॉन्ग हो गया, तो नोटिफिकेशन के रूप में ऊपर बिल्कुल आ जाएगा। ओके, जैसे कि देख सकते हो ये मेरा यहाँ पे आ चुका है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रहा है, तो ये बता रहा है कि यहाँ पे आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रहा है। आप जस्ट इस पर क्लिक कर दोगे तो आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग ओपन हो जाएगा, इसकी पूरी सेटिंग ओपन हो जाएगी। तो कुछ इसी तरीके से Dynamic Spot app को यूज करना दोस्तों। video अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे नए video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।